आगे आने वाले हैं बहुत सारे मीठे मीठे फेस्टिवल्स और उन्हीं फेस्टिवल्स का मज़ा दुगना करने के लिए मैं लाई हूँ एक ज़बरदस्त मिठाई की रेसिपी जिसका नाम है बेसन की बर्फ़ी। ये पंजाब की स्पेशल बर्फ़ी है जिसे ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बेसन की बर्फ़ी बनाने के लिए हम बनाएंगे साइड बाय साइड दोनों चीज़ें। तो पहले हम लेते हैं एक पैन और उसमें डालेंगे तीन चौथाई कप चीनी और एक चौथाई कप पानी। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। अगर आपके पास मेजरिंग कप्स नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी कटोरी का या कोई भी कप का नाप ले लीजिए, पर सारी मेजरमेंट्स उसी में कीजिएगा। लो मीडियम पे इसे अच्छे से घुलने देंगे और बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे। अब दूसरी तरफ एक कढ़ाई लीजिएगा और उस पर रखेंगे एक छन्नी और छन्नी की मदद से हम छान लेंगे बेसन। बेसन मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हर रेसिपी की। अब धीमी आंच पर इस बेसन को अच्छे से भूनना है, कंटिन्यूसली स्टर करना है। जितना कम आंच पे आप इस बेसन को भूनेंगे उतनी ही बेहतरीन बनेगी बेसन की बर्फी। साथ ही साथ मैं इसमें ऐड कर दूंगी घी। घी मैंने लिया है 50 ग्राम, पर मैंने सारा एक बारी में ऐड नहीं किया है, थोड़ा सा बचा लिया है। घी एकदम से बहुत ज़्यादा ना हो जाए बर्फी में और साथ के साथ बेसन जो है भूनते वक्त पतला हो जाता है, तो इसलिए हम आगे रेसिपी में देखेंगे जितनी ज़रूरत पड़ेगी उसके हिसाब से घी ऐड करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल भी तेज मत कीजिएगा, धीमी आंच पे इसे अच्छे से भूनते रहेंगे। कंटिन्यूअसली स्टर करना है इसको। बेसन स्टार्टिंग में भूनते वक्त गाढ़ा होता है और फिर एकदम से पतला होता है, इसी वजह से मैंने घी स्टार्टिंग में कम डाला है। मेरा यकीन मानिए, एक बार जो आपने ये बेसन की बर्फ़ी घर पे बनाई ना तो आप खाते ही रह जाएंगे और साथ के साथ इसको बार-बार बनाने का मन करेगा। पर उसके लिए इम्पॉर्टेंट है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना जो भी प्रोसीजर मैं आपको बता रही हूँ इस बेसन की बर्फ़ी को बनाने का। तो मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें। अब मैंने थोड़ा सा घी और डाला है, मतलब 50 ग्राम में एक चम्मच कम। इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। आप देख सकते हैं हल्का हल्का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। ये पंजाब की स्पेशल रेसिपी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बचपन से मेरे घर में बन रही है और बहुत ही टेस्टी लगती है। जैसे ये बनती है ना, प्लेट सफ़ा चट हो जाती है। तो मेरी स्पेशल रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, पर मेरे ढंग से। इसे अच्छे से भूनते भूनते मुझे तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं। देख सकते हैं आप कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। और जब आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो इस वक्त आपके पूरे घर में बेसन को भूनने की खुशबू सब जगह फैल चुकी होगी। तो इस वक्त ऐड कर दीजिएगा खोया। 60 ग्राम के करीब खोया है ये। इससे टेस्ट जो है बेसन की बर्फ़ी का दुगना हो जाएगा। इस टाइम पे फ्लेम ऑफ कर दीजिए और कंटिन्यूसली इस खोए को बेसन के साथ मिक्स करते रहेंगे ताकि गांठें ना पड़े। साथ ही इस टाइम पे ऐड कर दीजिए बादाम।
मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कट करके रखे थे, 10 से 12 बादाम हैं ये। कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। आप देख सकते हैं बेसन इतना गर्म है कि ये खोया और जो ड्राई फ्रूट हमने ऐड किया है वो भी इसके अंदर अच्छे से पक चुका है, गैस बंद करने के बाद भी। 3 से 4 मिनट के लिए इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है आपको, फ्लेम बंद करने के बाद भी। बेसन की बर्फ़ी की चाशनी जो हम रेडी कर रहे थे उसको भी देख लेते हैं। देखिए चीनी अच्छे से घुल चुकी है, चीनी तो अच्छे से घुल चुकी है, पर इसको तब तक पकाना है जब तक कि ये चाशनी थोड़ी गाढ़ी नहीं हो जाती। बेसन की बर्फ़ी को जमाने के लिए चाशनी परफेक्ट है या नहीं, इसको देखने का तरीका है, मैं आपको बताती हूँ कैसे। ज़रा सी चाशनी आप एक प्लेट में डालेंगे और अगर ये फैलती नहीं है तो मतलब चाशनी परफेक्ट बनी है। या फिर जब आप चाशनी को ऊपर से नीचे ड्रॉप करेंगे तो जो लास्ट तार है वो लंबा बनना चाहिए। या अगर आप हाथ से चेक कर रहे हैं तो उंगली और अंगूठे के बीच में ज़रा सा पोर्शन लेंगे और उसे चेक करेंगे तो प्रॉपर एक तार बनेगा। अब जो चाशनी है वो परफेक्ट हो चुकी है, उसे बेसन में जो हमने भूना था उसमें ऐड करेंगे, पर बैचेस में ऐड कीजिएगा, कम कम ऐड कीजिएगा। फ्लेम को ऑन करके इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे, फ्लेम को लो ही रखना है। मैं यहाँ पे बैचेस में इसलिए ऐड कर रही हूँ कहीं मीठा ज़्यादा ना हो जाए। मैंने यहाँ पे जो चाशनी बनाई थी उसमें आधी से ज़्यादा डाली है, पूरी मत ऐड कीजिएगा एक बारी में। बेसन की बर्फ़ी में ना मीठा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, पर अगर आपको कम पसंद है तो आप अपने हिसाब से कम भी ऐड कर सकते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए और हल्का सा गाढ़ा हो जाए तो फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब जिस कंटेनर में आपको इस बर्फ़ी को जमाना है उसको पूरा अच्छे से घी से ग्रीस कर देंगे। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जब बेसन की बर्फ़ी जम जाती है ना तो उसे निकालना आसान हो जाता है। अब जो मिक्सचर हमने बनाया था वो इसमें ऐड कर देंगे। बिल्कुल गरम-गरम ही ऐड करना है और उसके बाद एक स्पैचुला की मदद से इसे अच्छे से फैला लेंगे चारों साइड। जैसे इस वीडियो में आपको करके दिखा रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही कीजिएगा। बिल्कुल गरम-गरम ऐड करके इसको स्पैचुला से अच्छे से शेप दे देंगे। बेसन की बर्फ़ी की बिल्कुल बाजार जैसी हलवाइयों स्टाइल वाली लुक आ जाए उसके लिए मैंने जो पिस्ता है उसे बारीक काट के इसको अच्छे से इक्वल फैला के स्पैचुला की मदद से दबा लिया है। इसको 15 मिनट ठंडा होने के लिए एज इट इज़ छोड़ देंगे। 15 मिनट बाद नाइफ़ की मदद से इसमें निशान लगा लेंगे। जिस स्टाइल में आप इसे काटना चाहते हैं इसे काट सकते हैं। यहाँ निशान लगाना इसलिए इम्पॉर्टेंट है ताकि जब ये ठंडी हो जाए तो ये पीसेस बिल्कुल परफेक्ट निकले। एक घंटे में ये बेसन की बर्फ़ी बिल्कुल बढ़िया से सेट हो जाएगी। तो इस बेसन की बर्फ़ी को अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। मैं तो बचपन से बनाती आ रही हूँ और खाती आ रही हूँ, ज़बरदस्त रेसिपी है तो मैं तो बहुत तारीफ़ कर चुकी। अब मैं ये तारीफ़ आपके मुंह से भी सुनना चाहती हूँ, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे लिख के बताइएगा कैसी लगी आप सबको रेसिपी। तो आने वाले त्योहारों पे इस बेसन की बर्फ़ी से अपने परिवार का मुंह मीठा कीजिए।
मैं मिलूंगी ऐसी ही और ज़बरदस्त ट्राइड एंड टेस्टेड recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.